नमस्ते, राधे राधे सभी को। मैं आ चुकी हूँ किचन में और आज हम पत्ता गोभी की एक ऐसी सब्ज़ी बनाएँगे जो कि पनीर को भी टक्कर देने वाली है। पत्ता गोभी की सब्ज़ी तो आपने बहुत खाई होगी, पर इस तरीके की नहीं देखी होगी, नहीं बनाई होगी, नहीं खाई होगी। तो ये है दो टमाटर और चार हरी मिर्च ली है मैंने और दो दो तीन मैंने छोटे छोटे से प्याज ले लिए हैं, चार छोटे छोटे से और दो टुकड़े अदरक के ले लिए हैं। पाँच से छः कली मैंने लहसुन की ली हैं। और जो टमाटर हैं, उनकी जो गांठ होती है ना, उनको मैं निकाल दूँगी। और बाकी कुछ भी कट नहीं करूँगी। और ये है पत्ता गोभी जो कि धुली हुई रखी है। धुली हुई है और साफ़ है एकदम से। पत्ता गोभी को कट करने के बाद भी अंदर भी थोड़ा सा देख लें सही से। और हमें इसको बस दो पीस में ही कट करना है, पत्ता गोभी को ज़्यादा नहीं करना है। अब हम कढ़ाई में दो गिलास पानी ऐड करेंगे और उसमें इन सारी सब्जियों को हम ऐड कर देंगे। पत्ता गोभी को भी, टमाटर को भी, प्याज को भी, लहसुन को भी, हरी मिर्च को भी, सभी को ऐड कर देंगे इस तरीके से। और पाँच से छः मिनट हम इनको बॉईल कर लेंगे। बीच में एक बार हम इसको पत्ता गोभी को पलट देंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो मैं सभी सब्जियों को थोड़ा सा चला दूँगी जिससे उलट पलट हो जाए और पत्ता गोभी को भी पलट दूँगी। ऊपर का हिस्सा नीचे कर दूँगी, नीचे का हिस्सा ऊपर कर दूँगी। फिर से ढक दूँगी दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट के बाद मैंने कढ़ाई को हटा लिया है गैस से और इसकी जो सब्जियाँ हैं वो हम सारी बाहर निकाल लेंगे। पत्ता गोभी को हम एक स्टैंडर में निकालेंगे, छलनी में निकालेंगे और बाकी सारी सब्जियाँ जो भी हैं मतलब टमाटर, प्याज वगैरह जो भी हैं, इनको हम एक प्लेट्स में निकाल लेंगे। पत्ता गोभी को हम इस तरीके से इसमें रखेंगे कि जो इसके अंदर जो पानी है ना, वो सारा निकल जाए और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और जो पानी है ना, ये कढ़ाई वाला, इसको भी हम फेंकेंगे नहीं, इसको भी हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे। बिल्कुल भी फेंकना नहीं है इसको इसको हम एक बर्तन में पलट लेंगे और आगे हम इसको ग्रेवी में यूज़ करेंगे। पत्ता गोभी हमारी ठंडी हो रही है, तब तक हम ये टमाटर वगैरह जो है ना, टमाटर का छिलका हटा देते हैं, जो स्किन है ऊपर की, इसको हटा देते हैं। और इसका <clears throat> हम पेस्ट बनाएँगे सभी का। लेकिन इसमें से हम दो मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा, दो कली लहसुन की अलग कर लेंगे, पत्ता गोभी में ऐड करेंगे, बाकी का पेस्ट अलग बना लेंगे। और जो पत्ता गोभी है इसको हम रफली कट कर लेंगे, थोड़ा छोटे छोटे बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे, रफली कट कर लेंगे सभी को।
इस तरीके से जैसे मैं कट कर रही हूँ और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनने वाली है। आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करना। पत्ता गोभी को कट कर लिया है और इसकी जो बीच की गांठ थी उसको मैंने निकाल दिया है। और ये दो लहसुन, एक अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च मैंने पत्ता गोभी में ऐड कर दी है। और बाकी का जो भी ये बचा है इसका हम पेस्ट बना लेते हैं। तो इसका मैंने पेस्ट बना लिया है और इसको हम एक बाउल में अलग कर लेंगे, निकाल लेंगे, क्योंकि हमें जार में फिर से हमें पत्ता गोभी का पेस्ट बनाना है। तो ये पत्ता गोभी सारी हम इसमें ऐड करेंगे। उम्मीद करती हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आएगी और पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो पत्ता गोभी को हमने ऐड कर दिया है और एक चम्मच हमने फ्रेश दूध की मलाई ऐड की है और उसका भी हमने पेस्ट बना लिया है। इधर कढ़ाई में हम पानी रखेंगे, पानी को हम बॉईल करेंगे और तब तक जो हमारा इधर पेस्ट था ना पत्ता गोभी का, इसको हम जार से बाहर करके अलग कर लेंगे और इसकी हम एक इसका घोल बोले या <laughs> क्या बोलूँ, इसको मैं तैयार करूँगी एक इस, एक स्टफिंग के रूप में समझ लीजिए, स्टफिंग तो नहीं कहेंगे इसको हम, चलिए जो भी है <laughs> घोल या समझ लीजिए। तो और इसमें थोड़ा सा हम नमक ऐड करेंगे और हींग ऐड करेंगे। देखिए मिर्च हमें बिल्कुल ऐड नहीं करना है क्योंकि हमने दो हरी मिर्च को ऐड किया हुआ है। दो चम्मच हम इसमें, दो बड़ी चम्मच हमने बेसन ऐड किया है बाइंडिंग के लिए। और इसको अच्छी तरह से हम चलाएंगे, मिक्स करेंगे और फेंट लेंगे, जिससे हमारा जो बेसन है ना वो फूल जाए, फे-, मतलब फेंटने से हल्का हो जाता है। तो अच्छे से फेंट लेंगे थोड़ा सा। और जब भी आप फेंट रहे हैं चम्मच से तो चम्मच को एक ही डायरेक्शन में घुमाना है। अगर दोनों डायरेक्शन में आप घुमाएंगे तो टाइम लगेगा फिटने में, और एक ही डायरेक्शन में अगर आप घुमाती हैं तो जल्दी से फिट जाएगा। तो हमने इसको फेंट लिया है। अब हम एक बर्तन लेंगे, एक थाली लेंगे और उसको ग्रीस कर लेंगे ऑयल या घी से। अच्छे से हमें इसको ग्रीसिंग कर लेनी है। और जो हमने ये बना के रखा है ना पत्ता गोभी का और बेसन का, तो इसको हम इसमें अच्छे से फैला देंगे और चिकना कर देंगे। और अब चलते हैं हम कढ़ाई की तरफ। जो पानी हमारा गर्म हो रहा था उसमें हम एक जाली रखेंगे और इस थाली को इस तरीके से रख देंगे और ऊपर से लिड रख देंगे, ढक देंगे। मैंने थाली से ढक दिया है, ये लोहे की कढ़ाई है, इसकी मेरी कोई लिड नहीं है।
और ये जो हमारा था ना बर्तन तो इसको भी हम अच्छे से ऐसे थोड़ा सा करके और पानी जो हमने रखा हुआ है सब्जियों का, इसमें हम पलट लेंगे और इस सब्ज़ी, ये जो पानी है इसको हम आगे यूज़ करने वाले हैं। चलिए तीन से चार मिनट के बाद हम देख लेते हैं हमारी ये जो जमा मतलब हम जो इसको स्टीम से जमा रहे हैं, ये कैसी जमी हुई है। तो अभी थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा, अभी हल्की सी कम थी। तीन से चार मिनट के बाद अब मैंने फिर से देखा है तो ये अच्छे से जम चुकी है। तो इसको हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। देखिए, इस तरीके से भी आप चेक कर सकते हैं नाइफ की सहायता से। अगर आप उसको डालते हैं और उसमें बिल्कुल भी कोई चिपकता नहीं है कुछ तो समझ लीजिए हमारा ये परफेक्ट हो चुका है। तो अब हम एक वो कढ़ाई रखेंगे जिसमें हमें सब्ज़ी बनाना है गैस पे और इसको थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे। तो हमने कढ़ाई रखी और उसमें ऑयल गरम किया, थोड़ा सा जीरा ऐड किया, एक तेज़पत्ता ऐड किया, एक सफ़ेद इलायची ऐड की। मैंने इतना ही किया है, आप चाहे तो और खड़े मसाले ऐड कर सकते हैं, सूखी मिर्च ऐड कर सकते हैं। और जो हमने पेस्ट बना के रखा था ना टमाटर प्याज का, वो ऐड कर दिया। टमाटर प्याज के पेस्ट को अच्छे से हम भून लेंगे दो से तीन मिनट और फिर हम इसमें बेसिक मसाले ऐड करेंगे, हल्दी, नमक, धनिया, मिर्च। नमक आप चाहें तो थोड़ा देर में भी कर सकते हैं, आगे भी कर सकते हैं, यहाँ पे भी कर सकते हैं। सभी मसालों को दो से तीन मिनट अच्छे से भूनेंगे। मसाले हमारे जब ऑयल छोड़ने लगेंगे, तब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने बना के रखा हुआ है ना। थोड़ी सी हींग भी इसमें हम ऐड करेंगे। हमने पत्ता गोभी में हींग ऐड की थी या नहीं, <laughs> मैं भूल गई हूँ। और जो हमने पानी रखा था ना, वो हम ग्रेवी के लिए इसमें ऐड कर देंगे। तो जब तक हमारी ग्रेवी तैयार हो रही है, तब तक हम इसके पीसेस कर लेते हैं। ये ठंडा हो चुका है। पीस आप अपने हिसाब से छोटे बड़े कर सकते हैं। तो इसको हम तब तक कट कर लेते हैं। तो चलिए इसके हम सारे पीसेस को बाहर कर लेते हैं थाली से। और देखिए कितने अच्छे से पीस निकल रहे हैं इसके। और अगर नहीं निकले आ, मतलब तो समझ लीजिए कि हमारा बेसन जो था थोड़ा सा कम रहा है। बेसन ठीक रहेगा ना, ठीक मात्रा में होगा तो पीस बिल्कुल अच्छे से निकलेंगे। तो सभी पीसेस को हम निकाल लेते हैं थाली से बाहर और उसके बाद हम देखते हैं हमारी जो ग्रेवी तैयार हो रही है। तो उसमें देखिए बॉयल होने लगी है हमारी जो ग्रेवी है अच्छे से। उसमें मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की और जो पीस हमने कट करके रखे थे उनको हम ऐड कर देंगे और हम गैस को बंद कर देंगे क्योंकि हमारे जो पीस है ना वो बहुत सॉफ्ट हैं और पके हुए तो है ही हमारी सब चीज़ पहले से तो हमें पकाने की ज़रूरत नहीं है। और हरा धनिया ऐड कर देंगे, सब्ज़ी मसाला ऐड कर देंगे और हमारी टेस्टी सी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऐसी सब्ज़ी आज से पहले आपने खाई या नहीं खाई है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सब्ज़ी को मैंने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है और मैं अब सर्व करती हूँ, थाली लगाती हूँ अपने लिए और छत पे जा रही हूँ धूप में खाने के लिए, क्योंकि आज कई दिनों के बाद थोड़ी सी धूप निकली है। तो धूप में सर्दियों में खाना खाने का आनंद ही कुछ और है। तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और ये सब्ज़ी को एक बार ट्राई ज़रूर करना और ट्राई करने के बाद फिर मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना। तो चलिए मैं खाना खा लेती हूँ, आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.